बंद करो।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, इसका जो ब्लेड है वो मिट्टी पे वर्क नहीं कर रहा है और मशीन बंद भी हो जाता है। स्टार्टिंग में भी बहुत प्रॉब्लम आती है, चार से पाँच किक मारने पर भी मशीन स्टार्ट नहीं होती है। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में कि मशीन स्टार्टिंग प्रॉब्लम क्यों करता है और जब मशीन स्टार्ट हो भी जाता है तो इसका जो ब्लेड है वो मिट्टी पे वर्क नहीं करता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। तो ये देखिए, जैसा कि आप सब देख सकते हैं, इसका जो क्लच है वो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। ये देखिए, पिस्टन भी पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। इसका जो रिंग और पिस्टन है वो भी डैमेज हो गया है। रिंग पिस्टन सिलेंडर डैमेज होने के कारण मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रही है। और जैसे कि पहले वीडियो में आपने देखा, इसका जो ब्लेड है वो भी मिट्टी पे वर्क नहीं कर रहा है। तो इसका जो रीजन है वो क्लच है। क्लच इस मशीन का टूट गया है पूरी तरह से, इसलिए जो ब्लेड है वो वर्क नहीं कर रहा है। सिलेंडर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए एक बार सिलेंडर को भी अच्छे से चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, इस मशीन का जो सिलेंडर है अंदर में बहुत ज़्यादा स्क्रैच आ गया है सिलेंडर में। पिस्टन में और सिलेंडर में स्क्रैच होने का कारण क्या होता है कि जब आप पेट्रोल डालते हैं पेट्रोल टैंक में तो टूटी ऑयल आप मिक्स नहीं करते हैं। तो देखिए दोस्तों, टूटी ऑयल मिक्स करना आपको बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये टू स्ट्रोक इंजन है। हमारे पास जब कॉल आता है तो मैं पूछता हूँ कि आपने टूटी ऑयल कितना डाला है पेट्रोल में, तो उनका जवाब आता है कि एक ढक्कन डाला है, दो ढक्कन डाला है। तो इस तरह से आप ना डालें, आप नाप कर हमेशा टूटी ऑयल को डालें। एक लीटर पेट्रोल में आपको चालीस एम एल टूटी ऑयल डालना है और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो आपको बीस एम एल टूटी ऑयल डालना है। आपके पास टू स्ट्रोक इंटर कल्टीवेटर हो या चैनसो मशीन पेड़ काटने वाला या ब्रश कटर, ये सभी मशीन अगर आपके पास टू स्ट्रोक है तो आप एक लीटर पेट्रोल में चालीस एम एल टूटी ऑयल डालें और अगर आप हाफ लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो बीस एम एल डालें। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं, हमारे पास है न्यू सिलेंडर असेंबली। सिलेंडर से हमने रिंग को बाहर निकाल दिया है। तो चलिए इसे हम रखते हैं साइड में और देखते हैं क्या क्या है सिलेंडर में। अगर आपको इस मशीन का किसी भी स्पेयर पार्ट्स का ज़रूरत है, जैसे कि cylinder assembly, spark plug, fuel filter, carburettor, आप चाहें तो मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मैसेज कर सकते हैं या डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं पिस्टन में किस तरह से रिंग को लगा रहा हूं, इसी तरह से आपको भी लगाना है रिंग। रिंग को लगाने के बाद रिंग का जो कट मार्का है वो कहां पर रहेगा, तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं, ये देखिए रिंग का जो कट मार्का है वो आपको यहाँ पर देना है, ऊपर वाले रिंग का। सेकेंड वाले रिंग का हम गैप देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए नीचे में जो एक रिंग लगा हुआ है सेकंड नंबर में, उसका गैप देख सकते हैं यहाँ पर रहेगा। अब मैं आपको पिस्टन फिट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास है ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी का इंजन ऑयल। ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी का ऑयल लेकर आप सबसे पहले बैरिंग में लगा दें। ये देख सकते हैं बैरिंग है। बैरिंग में ऑयल को अच्छे से लगा दें। लगाने के बाद आप क्रैंक में इस तरह से लगाएं।
वीडियो पसंद आ रही है वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। पिस्टन पिन को हमने पैकेट से बाहर निकाल दिया है और ये जो आप रेड पैकेट देख रहे हैं इस रेड पैकेट में पिस्टन लॉक है। इस पैकेट में दो लॉक मिलेगा आपको पिस्टन में लगाने के लिए। तो एक साइड से हम पिस्टन लॉक को पहले लगा लेते हैं। पिस्टन लॉक लगाना बहुत ईजी है। इस तरह से प्लास लेकर आप पिस्टन लॉक को बहुत ही ईजी लगा सकते हैं। घर पे ही मशीनों को रिपेयरिंग करना चाहते हैं और आपके पास टूल किट नहीं है तो अभी ऑर्डर करें। अगर आप टूल किट ऑर्डर करना चाहते हैं तो इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके आप टूल किट ऑर्डर कर सकते हैं घर बैठे ही। पिस्टन पिन में ऑयल लगाकर हम पिस्टन में इस तरह से पहले लगा लेंगे। अब जो आप क्रैंक देख रहे हैं, क्रैंक में एक बैरिंग लगा हुआ है तो इसके बीच में आपको पिस्टन पिन को लगाना है। पिस्टन पिन लगाते वक्त आप ध्यान दें बैरिंग के अंदर पिस्टन पिन होना चाहिए। पिस्टन में पिस्टन पिन लगाने के बाद पिस्टन पिन अंदर नहीं जा रहा है तो आप इस तरह से ठोक कर पिस्टन पिन को अंदर कर लें। पिन जब अंदर की ओर चला जाएगा तो पिस्टन पिन लगने का जगह यहाँ पर मिल जाएगा। पिस्टन में पिस्टन लॉक जब भी लगाएं एक कपड़े लेकर और क्रैंक को अच्छे से ढक ले। इसके बाद आप लॉक को लगाएं। लॉक लगाने के बाद अगर लॉक नहीं बैठता है तो आप इस तरह से ठोक कर लॉक को बैठा सकते हैं। सिलेंडर पिस्टन में लगाने से पहले सिलेंडर में हम अच्छे से ऑयल को लगा लेंगे। इसके बाद हम सिलेंडर को लगाएंगे। पिस्टन में भी अच्छे से ऑयल डाल के मिला लेंगे। रिंग और पिस्टन में ऑयल डाल के इसके बाद हम सिलेंडर को पिस्टन में डालेंगे। सिलेंडर को लगाने से पहले रिंग का जो कट मार्का है उसे आप अच्छे से सेट कर ले। दोनों रिंग को सेट करने के बाद आप सिलेंडर को लगाएं। पिस्टन में दो रिंग लगा हुआ है, दोनों रिंग को हम हाथों से पकड़कर रिंग को अंदर की ओर कर लेंगे। इसके बाद हम सिलेंडर को लगाएंगे। दोनों रिंग को पकड़ के हम अंदर की ओर कर लेंगे पिस्टन में। इसके बाद हम सिलेंडर असेंबली को धीरे धीरे लगाएंगे। सिलेंडर आप पिस्टन में लगा रहे हैं और अगर नहीं जा रहा है तो आप दोबारा से सिलेंडर को निकालें और फिर से ऑयल देकर दोबारा लगाएं। नहीं जा रहा है तो आप उसे ज़बरदस्ती ना डालें, नहीं तो जो आपका रिंग है वो टूट जाएगा। बहुत ही आराम से आपको लगाना पड़ता है सिलेंडर में पिस्टन को। हमारे YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि मैं वीडियो और मशीन के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना जरूरी है। आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं कौन सा मशीन का रिपेयरिंग वीडियो बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे पार्टनरशिप कर सकता हूं? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। शेयर कीजिए उन लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आसपास टेक्नीशियन नहीं है, देखिए जरा आसपास ना। और Kisanmachine चैनल सब्सक्राइब करवाइए उन सबसे जिनको इस वीडियो से फायदा हो सकता है। आप लोगों का बहुत सारा कमेंट आता है कि सर हम रिपेयरिंग करने के लिए टूल किट कहाँ से खरीदें, हमारे पास टूल किट नहीं है जिस वजह से हम मशीन को खोल नहीं पाते हैं।
तो सभी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया हूँ, लिंक पे क्लिक करके आप सभी टूल किट को घर बैठे ही खरीद सकते हैं। Brush cutter, chainsaw, power tiller, other और भी मशीन, सभी मशीनों को आप टूल किट से खोल सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक पे क्लिक करके आप अभी टूल किट को ऑर्डर करें। सिलेंडर को टाइट करने के बाद इंसुलेटर गैस्केट को आप पहले लगा दें, उसके बाद इंसुलेटर को लगाएं। इंसुलेटर को टाइट करने के लिए आपको दो एलेंकी बोल्ट लगाना होगा। दोनों बोल्ट को पहले आप एलेंकी से फंसा लें, उसके बाद फुल टाइट करें। 4 mm का एलेंकी लेकर आप बोल्ट को टाइट कर दें। जिस एलेंकी से मैं टाइट कर रहा हूं इस एलेंकी को आपको लेना है तो आप मुझे ऑर्डर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। ये देखिए हमारे हाथों में है न्यू ब्रांड क्लच। तो चलिए क्लच को हम इस तरह से लगा देते हैं। क्लच को लगाने के बाद अब आपको बोल्ट टाइट करना है। बोल्ट में आपको दो वाशर लगाना है इस तरह से। दोनों वाशर को लगाने के बाद आप बोल्ट को हाथों से पहले फंसा लें, उसके बाद आप 10 नंबर का टी रेंच लेकर इसे फुल टाइट कर दें। अब मैं आपको फ्लाई व्हील लगा कर दिखाऊंगा। तो फ्लाई व्हील का जो नट है आप इसे इस तरह से खोल लें। खोलने के बाद एक की मिलेगा आपको। की को क्रैंक में आप पहले इस तरह से लगा लें, इसके बाद आप फ्लाई व्हील को लगाएं। फ्लाई व्हील को लगाने से पहले क्रैंक में जो की है उसे आप ध्यान से देखकर लगाएं। की लगाना बहुत ही ज़रूरी है, अगर की लगा हुआ नहीं रहेगा तो फ्लाई व्हील जो है आपका वो वर्क नहीं करेगा। फ्लाई व्हील को लगाने के बाद यहाँ पर दो वाशर आपको लगाना है। प्लेन वाशर अंदर में देना है और स्प्रिंग वाशर जो है वो बाहर से रहेगा। इसके बाद आपको नट को हाथों से फंसा लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास है सत्रह नंबर का गोटी और हैंडल। सत्रह नंबर का गोटी हैंडल लेकर हम इसे टाइट करेंगे। अगर आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। हमारे चैनल पर आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा, जैसे कि brush cutter repairing, power tiller repairing, chainsaw, lawn mower, fogger machine. किसी भी मशीन का रिपेयरिंग वीडियो अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं पेट्रोल टैंक को किस तरह से फिट कर रहा हूं, इसी तरह से आपको भी फिट करना है। अब मैं आपको इग्निशन कॉइल फिट करके दिखाऊंगा। इग्निशन कॉइल को लगाने से पहले एक विजिटिंग कार्ड लेकर आप इस तरह से लगा लें। विजिटिंग कार्ड जो है वो बहुत ज़्यादा पतला है तो आप उसे डबल करके लगाएं। विजिटिंग कार्ड को लगाने के बाद आप इस तरह से इग्निशन कॉइल को लगाएं जिस तरह से मैं लगा रहा हूं। इग्निशन कॉइल को टाइट करने के लिए आपको दो एलेंकी बोल्ट लगाना है फोर एम एम का। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप पहले फंसा ले दोनों बोल्ट को, इसके बाद आप फुल टाइट करें। बोल्ट जब फुल टाइट हो जाए तो आप विजिटिंग कार्ड को इस तरह से निकाल लें। विजिटिंग कार्ड निकालने के बाद आप फ्लाईव्हील को घुमा कर देख ले, फ्री होना चाहिए। तो ये जो आप कार्बोरेटर देख रहे हैं ये इसी मशीन का कार्बोरेटर है। इस मशीन का जो कार्बोरेटर है पूरी तरह से डैमेज हो चुका है, इसलिए हम इस मशीन में एक नया कार्बोरेटर लगाएंगे। तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं यह है न्यू ब्रांड कार्बोरेटर। तो चलिए इसी कार्बोरेटर को हम इस मशीन में फिट करेंगे और मशीन स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। फ्यूल फिल्टर और पेट्रोल पाइप कंप्लीट सेट है हमारे पास, तो हम इसे इस तरह से पेट्रोल टैंक में लगाएंगे।
अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसका आंसर दूंगा आपको। एयर फिल्टर कवर में दो एलेंकी बोल्ट इस तरह से लगाएंगे। इसके बाद हम कार्बोरेटर को लगाएंगे। कार्बोरेटर को लगाने के बाद हम कार्बोरेटर गास्केट को भी लगाएंगे। ये देखिए कार्बोरेटर गास्केट मैं लगा रहा हूँ। कार्बोरेटर गास्केट लगाना आपको बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर देख सकते हैं कार्बोरेटर का जो गास्केट है उसमें दो हॉल है। कार्बोरेटर में पेट्रोल पाइप को हम पहले कनेक्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ब्लैक वाला जो पाइप आपको दिख रहा है वो आपको अंदर वाले नोजल में लगाना है और बाहर का कार्बोरेटर का जो नोजल है उसमें आप इस पाइप को इस तरह से लगा लें जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ।
वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, इसलिए मैं इस वीडियो को दो पार्ट में बनाया हूँ। अगर आप Part 2 Video देखना चाहते हैं तो आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दिया हूँ। लिंक पे क्लिक करके आप Part 2 Video देख सकते हैं। अगर आप आई बटन में क्लिक करके देखना चाहते हैं तो ऊपर में आई बटन है, आई बटन में भी लिंक डाल दूंगा। लिंक पे क्लिक करके आप Part 2 Video देख सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।